आज हम बनाएंगे easy palak snack recipe जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। हे फ्रेंड, मैं हूँ Rupali and welcome back to my channel rcrown recipes. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है पालक, इसको मैंने अच्छे से धो कर लिया है। पालक को कट करने से पहले ही धोना चाहिए, कट करने के बाद हरी सब्जियां बिल्कुल भी नहीं धोनी चाहिए। तो इसको मैंने पहले ही अच्छे से धो के लिया है। अब हम इसको इस तरह से बंच करके अच्छे से कट कर लेंगे। पालक एक इम्यूनिटी बूस्टिंग वेजिटेबल है और इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, जैसे कि vitamin A, vitamin C, vitamin K, iron, B six, B nine, E, इस तरह से विटामिन से भरपूर होता है पालक। तो इसी तरह से हम इसको रफली चॉप कर लेंगे और फिर हम इसको डालेंगे मिक्सी जार में। इसी तरह से बची हुई सब्जी को भी हम रफली चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे लहसुन की कलियां, इससे इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और साथ ही में हम इसमें डालेंगे टेस्ट के लिए हरी मिर्ची। ये आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, जैसा आपको तीखा पसंद हो उस तरह से ऐड करें। और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसको ग्राइंड कर ले लिया है। ये देखिए, इस तरह से इसको मैंने ग्राइंड किया है। और इसको ग्राइंड करते समय पानी ऐड ना करें, अगर ज़रूरत पड़े तो ही एक से दो चम्मच पानी इसमें डालें। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चौथाई कप बेसन, इसी कप से मैंने सारे मेजरमेंट किए हैं। और यहाँ पे मैंने ये लिया है डेढ़ कप गेहूं का आटा, पर मैं इसमें सिर्फ एक ही कप गेहूं का आटा लूँगी, अगर ज़रूरत पड़े तो ही हम इसमें ऐड करेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो ना डालें। साथ ही में मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच तिल, सफ़ेद तिल इसमें मैंने डाले हैं। और ये एक आधा चम्मच जीरा पाउडर, अगर आपके पास जीरा पाउडर अवेलेबल नहीं है तो ग्राइंड करते समय उसी में फ्रेश जीरा डाल दीजिएगा। और यहाँ पे मैंने लिए है आधा चम्मच अजवाइन, इसको इस तरह से अच्छे से क्रश कर लेना है ताकि इसका बढ़िया सा फ्लेवर इसमें आए। फिर हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। और अब हम इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पिछले वीडियो में हमने बनाया है बीटरूट स्नैक recipe, उसकी लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दी है। जैसे ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे ये ग्राइंड किया हुआ पालक और इसको मिला लेंगे। हम इसमें पहले पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर ज़रूरत पड़े तो ही इसमें पानी ऐड करना है।
नहीं तो ये पतला हो जाएगा। और इसका हमें चपाती के तरह डो बनाना है इसका। तो यहाँ पे हम इस मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और यही थोड़ा सा यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग दो चम्मच पानी लिया है। इसका हमने एकदम चपाती की तरह आटा गूंदना है इस तरह से। ये देखिए ये बन गया है बढ़िया से। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको चिकना कर लेंगे इस तरह से। अब हमारा आटा रेडी है। ये देखिए इस तरह से सॉफ्ट बनाया है मैंने। अब हम इसकी एक जैसी गोले बना के इसको रोटी की तरह बेल लेंगे एक एक करके। उससे पहले हम हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये हमारे हाथों में चिपके ना। इसके हम एक समान हिस्से कर लेंगे इस तरह से और इसकी चपाती की तरह इसको रोल कर लेते हैं। इसको रोल करना बहुत ही आसान होता है, एकदम चपाती की तरह, क्योंकि हमने इसमें गेहूं का आटा ही यूज़ किया है। और इस पे हम सूखा गेहूं का आटा यूज़ करेंगे ताकि हमारी ये हम जो इसको रोल करेंगे उस रोटी वो रोटी नीचे चिपके ना। हमने इसको चपाती की तरह रोल करना है, ज़्यादा मोटा लेयर इसका नहीं बनाएंगे हम, थोड़ा सा पतला ही बेलेंगे। तो ये अब हमारा रोटी बेल के हो गई है। तो चलिए इसके इसको कट कर लेते हैं। पहले हम इसके साइड्स को निकाल देंगे इस तरह से, फिर हम इसको इस तरह से कट कर लेंगे। फिर से हम इसको रोटेट करके एक ही शेप में इसको कट कर लेंगे और फिर से रोटेट करके हम इस तरह से बीच में से कट करेंगे, जिससे कि इसके ट्रायंगल बनेंगे इस तरह से। क्योंकि ट्रायंगल शेप में बनाएंगे तो बच्चे भी इसको थोड़ा सा अलग स्नैक दिखेगा तो खाना पसंद करेंगे। अगर आपको उस इससे भी थोड़े छोटे छोटे ट्रायंगल चाहिए तो हम इसको फिर से इस तरह से कट कर सकते हैं और ये इस तरह से छोटे छोटे ट्रायंगल रेडी हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए इसको अब फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल गरम कर लिया है, इसमें हम एक एक ट्रायंगल डाल देंगे और इसको फ्राई करते समय हमको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। अगर आप इसको एकदम से हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं बनेंगे, इसलिए हमेशा अगर आपको कुछ भी फ्राई क्रिस्पी फ्राई करना हो तो लो टू मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करना चाहिए। इस तरह से उलट पुलट करते हुए दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बढ़िया, अभी से इसमें से बहुत ही मस्त खुशबू आ रही है। ये बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा और एक हेल्दी स्नैक बन जाएगा। ऐसे तो बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते, पर इस तरह से ज़रूर खाना पसंद करेंगे। तो अभी अच्छे से फ्राई हो गए, देखिए इसके बबल्स भी कम हो गए हैं। तो चलिए इनको निकाल लेते हैं। इससे पहले हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए जैसे इसमें ऐसी आवाज़ आ रही है, मतलब ये अच्छे से क्रिस्पी बने हैं। तो उसको निकाल लेंगे और बचे हुए आटे की भी हम इसी तरह से ट्रायंगल बना के फ्राई कर लेंगे। तो आज हमने बनाई palak snack recipe जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel rcrown recipes और साथ ही में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर नए वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे इस शुक्रवार ऐसी ही और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you my friend.